So hello and welcome back to this another beautiful सा वीडियो। आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आप लोग को बहुत देर से सता रहा है। तो इन टॉपिक्स के ऊपर हम लोग डिस्कस कर लेंगे, फटाफट कर लेंगे, दो मिनट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद जितने भी डाउट्स है आपके दिल और दिमाग में सब कुछ सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि हम लोग क्या कैरी करें एग्जामिनेशन हॉल में। भैया तीन चीज कैरी करना है, तीन चीज, सिर्फ तीन चीज कैरी करना है एग्जामिनेशन हॉल में। पहला, अपने आप को कैरी करना है, ठीक है। दूसरा, अपना एडमिट कार्ड विद डिक्लेरेशन, ठीक है, अपना एडमिट कार्ड विथ डिक्लेरेशन। तीसरा है अपना ID card with your Aadhaar card, ठीक है। आईडी कार्ड के साथ आधार कार्ड जाएगा, एडमिट कार्ड के साथ डिक्लेरेशन जाएगा, और ये चारों चीज आपके साथ जाएगा। बस ये ही चीज आपको लेकर जाना है। क्या बताओ, पहला बताओ फटाफट। पहला है कि एडमिट कार्ड विथ डिक्लेरेशन, दूसरा आईडी कार्ड विथ आपका आधार कार्ड। अब एग्जामिनेशन सेंटर में आपके आधार कार्ड चेक नहीं किए जाते, अंडरस्टूड। बहुत सारे क्वेश्चंस, स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस था दिमाग में, ATTESTATION जो है आईडी का वो ज़रूरत है कि नहीं। ATTESTATION MANDATORY लिखा तो है, लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में कभी भी चेक नहीं करते ATTESTATION. मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, इंडिया के हर जिले में, हर गांव में जो है ना CS नहीं बैठा है, तो आप वहां से जाके अपने आईडी कार्ड को ATTESTATION नहीं करवा पाओगे। तो ये ऑन रिकॉर्ड तो उन्होंने बता रखा है कि ATTESTATION करवाना मैंडेटरी है, लेकिन ये मैंडेटरी नहीं होता है। कॉमन सेंस लगाओ अपना, ठीक है। मैं हर बार बोलता हूँ एग्जामिनेशन के पहले, तो स्टूडेंट्स जो पैनिक कर रहे हो ना कि मेरे आसपास कहीं पे CS नहीं मिल रहा है, मैं कैसे CS को ढूंढूं, it is not practically possible bro. तो उसमें क्या है कि आपको कुछ नहीं करना, ATTESTATION नहीं करना है, सिंपली आप अपना कोई भी गवर्नमेंट आईडी कार्ड लेकर जाओ। इसलिए मैं बता रहा हूं आपको कि आपको आधार कार्ड लेकर जाना है, आधार कार्ड नहीं पैन कार्ड लेकर जाना है। क्या चेक करेंगे? नहीं चेक करेंगे। सिर्फ गेटमैन जो है ना, गेटमैन वही चेक करने वाला है आपका आईडी कार्ड। आपका आईडी देखेगा और घुसा लेगा। और अंदर में जाके एडमिट कार्ड जो टीचर्स आएंगे आपके चेक करने के लिए, वो बंदे जो है सिर्फ आपका एडमिट कार्ड ही चेक करने वाला है, ठीक है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, एकदम क्लियर हो चुका है। मैं फिर से बता रहा हूँ, नहीं करने की जरूरत नहीं है ATTESTATION, ठीक है। तीसरा है can't download the declaration form. बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो आईडी कार्ड सॉरी द क्या एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के समय वो पूरा प्रॉपरली एडमिट कार्ड को डाउनलोड नहीं करते। अगर आपको दिक्कत हो रहा है एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में, तो मुझे पर्सनली टेक्स्ट करो टेलीग्राम में, मैं हर एक स्टूडेंट का एडमिट कार्ड डाउनलोड करके दूंगा। आज ना हो पाए कल करके दूंगा, लेकिन करके दूंगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। अगर सौ बच्चे मैसेज करें तो सौ को सौ बच्चे को तो एक बार में डाउनलोड करके देना पॉसिबल नहीं है, मैं करके दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। आप मुझको टेलीग्राम में मैसेज करो, नंबर लिख लो eight seven eight seven three seven four five three nine, ये ऑफिशियल नंबर है टेलीग्राम का। टेलीग्राम में मुझको इसी नंबर पे टेक्स्ट करो, अपना आईडी जो है वो आप मुझको बताओ, मैं डाउनलोड करके आपको दूंगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आउटफिट क्या पहन के जाना है, कुछ भी पहन सकते हो। एक लॉन्ग पैंट पहन लेना, एक शर्ट या फिर टी शर्ट और ठंडी के मौसम है तो जैकेट वगैरह कुछ भी आप पहन के जा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सलवार पहन के जा सकते हैं, हाँ सलवार पहन के भी जा सकते हो। पैंट शर्ट जो है वो ज़्यादा प्रॉपर रहता है, वो अगर पहन के जाओ तो दैट्स फाइन इनफ, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई ऐसा रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप ये पहन के नहीं आ सकते वो पहन के नहीं आ सकते, ठीक है। तो नॉर्मल कैजुअल जो है सिविल आउटफिट में आप जा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आप जाओ आराम से। और बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है पूछ रहे थे सर मेरे हाथ में बैंगल है, मेरे मेरे ईयर्स में इयरिंग है, क्या मैं वो उतार के जाऊँ या पहन के जाऊँ? तो वो पहन के जाओ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, लेकिन वो क्या कहते हैं उसको फेस्टिवल वाला मत पहन के चले जाना, छोटे छोटे है तो ठीक है, लेकिन ज़्यादा मतलब ग्लैमरस लुक नहीं लगना चाहिए, ठीक है ना। मतलब एग्जामिनेशन देने के लिए जा रहे हो यार, अपने से अंदर से आना चाहिए वो चीज़ कि I should look simple, right. तो वो है आउटफिट का कुछ मतलब ऐसा रिस्ट्रिक्टेड कुछ है नहीं वैसे, तो आप आराम से कैजुअल आउटफिट पहन के जा सकते हो। स्टेशनरी क्या क्या कैरी कर सकते हैं हम अपने साथ? आप अपने साथ कैरी कर सकते हो अपने कैलकुलेटर। बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे थे सर मेरे कैलकुलेटर में जीएसटी का जो है ना उसका भी सॉल्यूशन निकल जाता है अपने कैलकुलेटर में सर, तो वो लेकर जा सकता है। एग्जामिनर जो है अगर चेक करेगा तो आपको वहीं पे डांट देगा, वैसे तो चेक नहीं करते लेकिन अगर चेक करा और टैक्स वाला बंदा है वो भी, तो डांट देगा आपको वहीं पे। तो नॉर्मल कैलकुलेटर लेकर जाओ, साइंटिफिक कैलकुलेटर मत लेके जाना। जीएसटी वगैरह जिस कैलकुलेटर से हो जाता है वो भी मत लेकर जाना भाई मेरे, समझ में आ चुका है। नॉर्मल कैलकुलेटर लेकर जाओ। उसके अलावा पेन लेकर जाओ, दो पेन, ठीक है, ब्लू पेन ब्लैक पेन दोनों लेकर जाओ। ब्लू से लिखना है, ब्लैक से अंडरलाइन करना है। ब्लैक से भी लिख सकते हो, ब्लू से भी अंडरलाइन कर सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट कहेंगे सर एडमिट कार्ड में लिखा है कि ब्लैक पेन से लिख नहीं सकते, लेकिन जब आपको आंसर शीट मिलेगा, आंसर शीट में रूल्स एंड रेगुलेशन में लिखा है कि आप ब्लू एंड ब्लैक दोनों से लिख सकते हो, तो उसमें कोई हार्ड एंड फर्स्ट रूल नहीं है। मेरे प्रैक्टिकल लाइफ का एक्सपीरियंस मैं बता रहा हूँ, आप लिख सकते हो। कौन सा पेन लेकर जाए? बॉल पेन ओनली, ठीक है, बॉल पेन ओनली, दस रुपए का बॉल पेन ओनली। इसके अलावा स्केल लेकर जा सकते हो एंड कैलकुलेटर वगैरह तो मैंने बोल दिया है। वाटर बॉटल लेकर जा सकते हैं, हाँ जी वाटर बॉटल लेकर जा सकते हो। सर ट्रांसपेरेंट चाहिए भैया, उतना नहीं देखते कोई, ट्रांसपेरेंट बिना ट्रांसपेरेंट भैया चिल करो, चिल, एकदम चिल करो, ठीक है। आराम से कोई भी वाटर बॉटल लेकर जा सकते हो आप। सैनिटाइजर मास्क जो है वो लेकर जाना है। सर क्या अपना वैक्सीनेशन लगवाना बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है? भैया वैक्सीनेशन लगवाना मैंडेटरी एकदम नहीं है, बिना वैक्सीनेशन के भी जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो वहाँ पे चेक नहीं करेंगे। लेकिन भैया अगर आपने वैक्सीनेशन नहीं लगाया अभी तक तो आप तो जिम्मेदार नागरिक नहीं हो एकदम। वैक्सीनेशन कब का लगवाना चाहिए था आपको, ठीक है। Please put your vaccination on time bro, ठीक है, ब्रो एंड उसके सिस्टर्स, तो please go and put your vaccination on time. अभी मत लगाओ, अभी जो है क्या कहते हैं इसको, बुखार बुखार आ सकता है, तो इसलिए अभी मत लगाओ। अगर नहीं लगाया तो एग्जामिनेशन के बाद, लेकिन हाँ मैंडेटरी है कि नहीं, नो, ऐसा कोई हार्ड एंड फर्स्ट रूल नहीं है कि मैंडेटरी है क्या नहीं है एंड ऑल दैट स्टफ, ठीक है।
उसके अलावा और क्या बता दीजिए भैया, last day tips. Last day tips ये है कि यूट्यूब पे समय कम व्यर्थ करो, ठीक है। यहाँ वहाँ से सोर्सेज से सोर्सेज रिसोर्सेज जो है वो कलेक्ट करना कम करो, ठीक है। जो पास करने वाले बच्चे होते हैं वो मतलब कोई एक ही बंदे को फॉलो करते हैं, ठीक है। और यहाँ वहाँ से हाथ पैर मारना एग्जाम से पहले ऐसे पास नहीं हो पाते भैया, ये बीकॉम का एग्जामिनेशन नहीं है। जो इतने टाइम से करके आ रहे हो बस उसी को रिवीजन करना है, रिवीजन करना है, रिवीजन करना है। प्रीवियस ईयर के पेपर को प्रैक्टिस करना है। अगर आपने मॉक टेस्ट एक बार भी नहीं दिया तो प्रीवियस ईयर के पेपर को एक बार प्रैक्टिस करके जाओ भैया। अगर without practising even one single time, ठीक है, अगर आप जा रहे हो एग्जामिनेशन हॉल में तो भैया वो तो आतंकवादी वाला हरकत हो जाएगा, ठीक है, तो वो मत करियो। एग्जाम से पहले एक बार आप राइटिंग प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना ईच एंड इंडिविजुअल सब्जेक्ट का, बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रीवियस पेपर को एनालिसिस करो और उस प्रकार से आप अपना स्ट्रेटेजी बनाओ खुद का, और खुद का स्ट्रेटेजी स्ट्रेटेजी जो है वो दूसरों के ऊपर मत थोपो, ठीक। क्या पता आपकी वजह से वो फेल हो जाए पास करने वाला बंदा भी। इसलिए मैं कह रहा हूँ इसका उसका कलेक्ट करना बंद करो एंड खुद के ऊपर ट्रस्ट करो एंड वही जाके आप लिखो एग्जामिनेशन में, जो पढ़ना मतलब पढ़ रहे थे इतना दिन वही पढ़ो, ठीक है। अब अब बहुत सारे स्टूडेंट्स ये भी कहते हैं कि सर मुझको डर नहीं लग रहा है या फिर मेरे को बहुत ज़्यादा डर लग रहा है। दो प्रकार के स्टूडेंट्स, एक कह रहे हैं कि डर नहीं लग रहा है, दूसरा बोल रहे हैं कि बहुत डर लग रहा है। अगर डर लग रहा है तो नॉर्मल है, एकदम नॉर्मल है। और जिन स्टूडेंट को डर नहीं लग रहा है भैया एग्जामिनेशन में लग जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। आप थोड़ा स्लोली काम करते हैं ना आपकी बॉडी में चीज़ें, तो आपको एग्जामिनेशन में डर ज़रूर लग जाएगा, वो थोड़ा बहुत लगता है, इट्स नॉर्मल, ठीक है। और अगर एकदम नहीं लग रहा है तब तो वाह रे वाह, अलग ही इंसान हो, ठीक है। बी कॉन्फिडेंट, अगर आप कॉन्फिडेंस है अपने अंदर, ठीक है, इसीलिए आपको डर नहीं लग रहा होगा ऑब्वियसली, राइट। तो बी कॉन्फिडेंट। और जो बच्चे डर रहे हैं भैया चिल मारो, कोई मतलब ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है, जाके आराम से एग्जामिनेशन देकर आओ, सब पास करेंगे सब, ठीक है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो भैया, एंड मतलब बहुत सारे डाउट है ना स्टूडेंट्स के, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो सो that सबके डाउट जो है वो क्लियर हो जाए। लाइक करना कर देना वीडियो को, एंड कोई भी अलग प्रकार से डाउट है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, मैं जाके सॉल्व करवा दूंगा आपका कोई भी डाउट है तो, ठीक है। नंबर मैंने बता दिया है, टेलीग्राम पे टेक्स्ट कर लेना जो जिनका आईडी कार्ड का PROBLEM हो रहा है। अच्छा रुको, एक एक और चीज़, लास्ट चीज़, आईडी कार्ड में कोई भी चीज़ नहीं है जैसे कि सिग्नेचर और आपका फोटो का फोटो जो है वो अच्छे से नहीं आया है, तो एडमिट कार्ड में लिखा, मतलब रूल्स में लिखा है ऐसे, आप अपना खुद का पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो जो है वो चिपका सकते हो अपने आ, इसमें आईडी कार्ड में, ठीक है। और सिग्नेचर भी दे सकते हो, कोई PROBLEM वैसे नहीं है, ठीक है। और अभी तो टाइम भी नहीं है, कंप्लेन करोगे वो करेंगे वो करेंगे, तो अपने से वो थोड़ा जुगाड़ लगाकर जा सकते हो, कोई PROBLEM नहीं है, लिखा है अपने रूल्स में, ठीक है। क्या अगर फोटो नहीं है तो वो चिपका सकते हो आप, साइन नहीं है तो खुद से साइन कर सकते हो आईडी कार्ड में, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि आपका साइन जो है एडमिट कार्ड से तो मैच कर ही जाएगा, फोटो जो है वो तो कर ही जाएगा, ठीक है ना। सब कुछ क्लियर हो चुका है। फिर भी कोई डाउट है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करना। All the very best everyone for your examination. Thank you so much everyone. Happy learning guys. Bye bye and take care.